आज करवा चौत पर आए सुनते हैं साहुकार के साथ लड़के वाली या पौरानिक संपुर्ण कथा बहुत समय पहले की बात है एक साहुकार के साथ बेटे और उनकी एक बहन करवा थी सभी सातों भाई अपनी बहन से बहुत प्यार करते थे यहां तक की वे पहले उसे खाना खिलाते और बाद में श्वैम खाते थे एक बार उनकी बहन ससुराल से माई के आई होई थी साम को भाई जब अपना ब्यापार वेवशाय बंद कर घर आए तो देखा उनकी बहन बहुत ब्याकुल थी सभी भाई खाना खाने बैठे और अपनी बहन से भी खाने का आगरह करने लगे लेकिन बहन ने बताया कि उसका आज करवा चौत का निर्जल वरत है और वह खाना सिर्फ चंद्रमा को देख कर उने अर्ग देकर ही खा सकती है चूकि चंद्रमा अभी तक नहीं निकले हैं इसलिए वा भूख प्यास से ब्याकुल हो उठी है सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं जाती और वह दूर पीपल के पेर पर एक डीपक जलाकर चलनी की ओट में रख देते हैं दूर से देखने परवा ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे चतूर्थी का चांद उदित हो रहा हो इसके बाद भाई अपनी बहन को बताते हैं कि चांद निकल आया है तुम उसे अर्ग देने के बाद भोजन कर सकती हो बहन खुसी के मारे सीरियों पर चड़कर चांद को देखती है उन्हें अर्ग देकर खाना खाने बैठ जाती है वह पहला टुकड़ा मुँ में डालती है तो उसे चीक आ जाती है दूसरा टुकड़ा डालती है तो उसमें बाल निकल आता है और जैसे ही तिसरा टुकड़ा मुँ में डालने की कोशिस करती है तो उसके पती के मिर्ट्यू का समाचार उसे मिलता है वह बौकला जाती है उसकी भावी उसे सच्चाई से ओगत कराती है कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ करवा चौत कवरत गलत तरीके से तूटने के कारण देवता उससे नाराज हो गए है और उन्होंने ऐसा किया है सच्चाई जानने के बाद करवा निश्चे करती है कि वह अपने पती का अंतिम सजकार नहीं होने देगी और अपने सतित वर से उन्हें पुनर जीवन दिला कर रहेगी वह पूरे एक साल तक अपने पती के सौ के पास बैठी रहती है उसके देख भाल करती है उसके उपर उगने वाली सुई नुमा घास को वह एकत्रित करती जाती है एक साल बाद फिर करवा चौत का दिन आता है उसकी सभी भावियां करवा चौत का वरत रखती है जब भावियां उससे आस्रिवाद लेने आती है तो वह प्रतेक भावी से यम सुई ले लो, पिया सुई दे दो मुझे भी अपनी जैसी सुहागिन बना दो ऐसा आग्रह करती है लेकिन हर बार भावी उससे अगली भावी से आग्रह करने का कह चली जाती है इस प्रकार जब छटे नंबर की भावी आती है तो करवा उससे भी यही बात दोहराती है या भावी उससे बताती है कि चूकी सबसे छोटे भाई की वज़ा से उसका ब्रत तूटा था अता उसकी पत्नी में ही सकती है कि वह तुम्हारे पती को दुबारा जीवित कर सकती है इसलिए जब वह आये तो तुम उसे पकड़ लेना और जब तक वह तुम्हारे पती को जिन्दा न कर दे उसे नहीं छोड़ना ऐसा कहकर वह चली जाती है सबसे अंत में छोटी भावी आती है करवा उनसे भी सुहागिन बनने का आगरह करती है लेकिन वह टाल मटोल करने लगती है इसे देख करवा उन्हें जूर से पकड़ लेती है और अपने सुहाग को जिन्दा करने के लिए कहती है भावी उससे छुडाने के लिए नोचती ह लेकिन करवा नहीं छोड़ती है अंत में उसकी तपस्या को देख भावी पसीर जाती है और अपनी छोटी अंगली को चीर कर उसमें से अमरित उसके पती के मुँँ में डाल देती है करवा का पती तुरंत स्री गनेश स्री गनेश कहता हुआ उठ बैठता है इस प्रकार आगिनों को मिले ओम स्री गनेश आय नमहा ओम स्री गवरी मया की जय हो